नमस्कार दोस्तों स्वागे था आपसे भी का आज की इस वीडियो में तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसी महिला करांतिकारी के बारे में जो सिर्फ 17 साल की अमर में ही शहीत हो गई थी इनका नाम है कनकलता बरुवाजी इनका जन 22 दिसंबर 1924 को हुआ था और इनकी मृतिव 20 सितंबर 1942 में क्वेट इंडिया यानि की भारत छोड़ो आंदोलन के दोरान 1942 में हो गई थी ये एक इंडियन इंडिपेंडेंटेंस एक्टिविस्ट थी और AISF की लीडर भी इनके बारे में और बात करें तो इनका जन बोरिंग बारी गाओं में हुआ था उस समय के जब तक भी भाजित नहीं हुआ था दरंग डिस्टिक्ट असंग का महाँ पर इनके पिता का नाम कृष्नकांत और इनकी माता का नाम करनेश्वरी बरुआ था इनकी माता की मृत्यू जब ये सिर्फ 5 साल की थी तब ही हो गई थी और इनकी पिता की मृत्यू जब ये 13 साल की थी तब हो गई थी यसे थर्ड क्लास तक ही स्कूल में गई थी उसके बाद इनों ने स्कूल छोड़ दिया था ताकि ये अपने छोटे भाई भेनों का ध्यान रख सके महारचोड़ा अंदोलन के दौरान कनकलता जी ने एक गुरूप जोइन किया था जिसका नाम था मृत्यू बहीनी जिसमें सारे जो यंग पीपल थे उस टाइम पे उसका वो गुरूप था गोपूर सबडिविजन ओफ असन में 20 दिसंबर 1942 में उन्होंने डिसाइड किया कि वो नेशनल फ्लैग को लोकल पुलिस टेशन में फैराएंगे उस टाइम पर वहां की जो ऑफिसर थी रिबती महांसो उन्होंने वार्ण भी किया था कि अगर वो ऐसा करते हैं तो उसका रिजल्ट अच्छा नहीं होगा लेकिन कनकलता जी पीछे नहीं हटी और कनकलता जी और उनके साथ एक और जो थी महिला क्रांतिकारी उनको गोली मार दी गई और 17 साल की उम्र में ही कनकलता जी शहीद हो गई देख सकते हैं आप असम के तेजपुर डिस्टिक्ट में कनकलता उद्यान या फिर रो कार्डन है जो वहाँ पर इंसिडेंट हो था उस वक्त पुलिस टेशन में उसको डिस्क्राइब करता है कनकलता जी के नाम पर एक फास्ट पेट्रोल वेसल आई सी जी एस कनकलता बरुआ और इंडियन कोस्ट गार्ड का कमिशन किया गया था 1997 में और उनका एक बहुत बड़ा स्टैचू भी गौरीपूर में बनाया गया था 2011 में हर इंपैशन स्पीच बिफोर हर डेथ रिमेंस ए सोर्स अफ इंस्पिरेशन फो मैनी इन्होंने सिर्फ सतरह साल के उंगर में ही अपनी आपको देश के नाम कर दिया था तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अपनी अगली वीडियो